अगर Shahrukh और अक्षय एक साथ आ गए ना, बॉलीवुड की दोस्तों ऐसी की तैसी कर देंगे। ऐसी की तैसी मतलब उनकी माँ बहन एक नहीं कर देंगे, बल्कि सिनेमा घर फाड़ डालेंगे। बट कहाँ से ऐसी खबरें निकल कर आती है? क्या अक्षय हमें और Shahrukh हमें एक साथ दोनों कभी किसी मूवी में देखने को मिलेंगे? तो दोस्तों यही सब बातें मैं आपके साथ करने जा रहा हूँ इस वीडियो में dhoom 4 को लेकर। सो आदित्य चोपड़ा दोस्तों आपको पता ही है, रानी मुखर्जी के हस्बैंड आदित्य चोपड़ा, जिन्होंने बहुत सी कई मूवीज हिट बनाई है और कई फ्लॉप भी दी उससे ज़्यादा। तो ऐसे में गाइज लास्ट मूवी उन्होंने Akshay Kumar के साथ पृथ्वीराज चौहान बनाई थी, सम्राट पृथ्वीराज चौहान। सो वो जो कि डिसास्टर साबित हुई। और क्या Akshay Kumar अब उनके साथ काम करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं? क्या Shah Rukh Khan इनके साथ काम करेंगे कि नहीं करेंगे? यही दोस्तों बातें हो रही हैं, बहुत सी रूमर्स आ रहे हैं dhoom 4 को लेकर, लेकर, क्योंकि दोस्तों 2013 में मूवी आई थी धूम 3 आमिर खान की, और 11 साल I think हो चुके हैं, अभी तक dhoom 4 का कोई अता पता नहीं है। तो दोस्तों ऐसे में क्या dhoom 4 बनेगी? तो आपको बताता चलूँगा कि बात क्लियर करूँ, सो ऐसा गाइस बिल्कुल नहीं है। तो ये बातें सब झूठ फैलाई जा रही है, जितना कहा जा रहा है सब अपनी तरफ से ही बातें फैलाई जा रही है। वो उसके पीछे रीज़न क्या है दोस्तों, ना ही Akshay Kumar dhoom 4 के लिए हाँ करेंगे, ना ही Shah Rukh Khan करेंगे। और ये कुछ बातें निकल कर आ रही थी ना, Shahrukh और एक अक्षय एक साथ अगर आएंगे तो हम्म, तबाही मचा देंगे। नहीं गाइस, क्योंकि देखिए Shah Rukh Khan एक ब्रांड है, Akshay Kumar अपने आप में एक ब्रांड है। दोनों का दोस्तों लेवल बहुत ऊपर है दोनों का। हालांकि Shahrukh का कुछ ज़्यादा होगा क्योंकि उन्होंने फिल्में हिट दी है, आपको पता है अक्षय साल में 3 से 4 फिल्में दे देते हैं। बट फिर भी दोस्तों Akshay Kumar नहीं चाहेंगे और Shah Rukh Khan नहीं चाहेंगे कि उनको कोई इस मूवी में छोटा रोल मिले। यानी कि आपको अभिषेक बच्चन को अब पता ही है कि अभिषेक बच्चन ज़्यादातर होते थे जो पुलिस का रोल करते थे, जो कि उनका रोल जॉन के आगे फीका पड़ जाता था, ऋतिक के आगे फीका पड़ जाता था, आमिर के आगे फीका पड़ जाता था। अब चोर पुलिस के खेल में कौन जीतेगा कौन हारेगा ये पॉसिबल ही नहीं है। और अब मुझे तो पूरा डेफिनेटली ये 100% कंफर्म है कि अक्षय भी नहीं आने वाले dhoom 4 में, ना ही Shah Rukh Khan आने वाले हैं। आप ये बात भूल जाइए, 4-5 साल तक तो बिल्कुल ही नहीं ये दोनों दिखने वाले हैं। बट हाँ, अगर ऐसा बनाते प्रोजेक्ट पर काम करते तो वाकई में दोस्तों अक्षय इस काबिल थे कि dhoom 4 में अगर पुलिस की भूमिका भी निभाते तो भी अच्छे लग रहे थे, चोर की निभाते तो भी परफेक्ट लग रहे थे। उधर SRK का आपको पता है कि अब SRK की और Shah Rukh Khan की अगर दोनों एक साथ आते तो बजट बहुत ही ज़्यादा बन जाना था, तो आपको पता था मूवी का तो डिसास्टर होना साबित ही था, क्योंकि सारा स्टोरी पर फोकस किया जाता है। अगर स्टोरी अच्छी होती तो ही बननी थी, है ना। सो ऐसे में गाइस dhoom 4 को लेकर आप तो ये भूल ही जाइए कि दोनों एक साथ आएंगे। बट ऐसी दोस्तों खबरें बहुत सी निकल कर रही थी। मैं आपको बता दूं कि ये सब खबरें फेक है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। अभी तक dhoom 4 के लिए कोई ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया है। बट आदित्य चोपड़ा कुछ ऐसा प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं, ऐसी बातें निकल कर सामने आ रही थी कि Shahrukh Khan या Akshay Kumar को अप्रोच करेंगे। कुछ उनके दिमाग में यह है कि शायद dhoom 4 के लिए आदित्य चोपड़ा उन दोनों से बात कर रहे हैं, बट जो फैंस है, जो उन फैंस क्लब है, उनके द्वारा ऐसी बातें निकल कर सामने आ रही थी, बट ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको पर्सनली कह दूं कि ये दोनों dhoom 4 में नहीं आने वाले और ना SRK आएंगे ना अक्षय आएंगे, क्योंकि आपको पता है अक्षय भी बहुत सी मूवीज़ में बिजी है। क्योंकि अगर ये इतनी सारी मूवीज़ कर रहे हैं उनके लिए तो टाइम पीरियड निकलेगा ही नहीं। अभी तक तो कम से कम 2-3 साल तो अक्षय के पास टाइम ही नहीं कि किसी और मूवी के लिए वो हाँ कह दे, क्योंकि वो वेब सीरीज़ भी कर रहे हैं। आपको पता है कि उनको साल में 1-2 एल्बम सॉन्ग, सॉन्ग भी निकालने होते हैं, वेकेशन पे भी जाना होता है और कुछ जो टीवी पर टेलीकास्ट होते हैं प्रोग्राम उन पर भी वो जाते हैं, सभी तरह का काम करते हैं। आपको पता ही है कि इसलिए अक्षय के लिए तो टाइम पॉसिबल नहीं है। और आपको Shahrukh का पता है इस साल दोस्तों, इस साल के लिए दो पिछले साल 3 फिल्में दी, जवान पठान और डंकी। जवान पठान तो ब्लॉकबस्टर रही, डंकी ठीक ठाक रही, एवरेज रही। और अब दोस्तों जो आगे Shahrukh Khan की फिल्में आने वाली हैं वो आपको पता ही है कि वो साल में एक ही निकालेंगे, ये नहीं कि 2-3 बार निकालेंगे, नहीं, वो सिर्फ एक निकालेंगे। और SRK के बाद अक्षय की बात करते हैं तो अक्षय वाकई में दोस्तों बहुत सी फिल्में लेकर आ रहे हैं। आपको पता ही है कि Akshay Kumar की अब आगे welcome 3 आने वाली है, हेरा फेरी 3 के लिए भी काम कर रहे हैं और उसके बाद दोस्तों हाउसफुल 5 भी आनी है, आवारा पागल दीवाना 2 के लिए भी दोस्तों बात चल रही है, सूर्य राय पुत्र भी आ रही है और उससे पहले भी Akshay Kumar की आ रही है बड़े मियाँ छोटे मियाँ जो ईद पर आ रही है। सो ऐसी कई मूवीज़ हैं दोस्तों जिसमें अक्षय बहुत आपको वर्क करते हुए नजर आएंगे। बाकी आप लोगों के हिसाब से dhoom 4 के लिए कौन सा बेस्ट एक्टर परफेक्ट था? तो मेरी मानते तो यार मैं तो ये कहूँगा कि Akshay is the best choice, चाहे उनकी जगह रोल किसी और पुलिस का अफसर दे दो, बट जो एक्शन में कमाल कर सकता है वो अकी है और कोई नहीं। सो बस मुझे ये कहना था। और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट बताना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर जाना। सो thank you दोस्तों।